एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे which is a part of Unacademy. अब तो आज की काफी इंटरेस्टिंग न्यूज जो है वो है ये, एक स्टेट के अंदर दिया गया है महिलाओं को reservation, और ये जो reservation यहाँ पे दिया गया है वो गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर दिया गया। इसमें एक बात और कही गई कि अगर मान लीजिए फीमेल्स की संख्या वहाँ पे कम है गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, तो वो जो पर्टिकुलर सीट्स हैं जिनको रिजर्व किया गया है तो वो सीट्स किसको दे दी जाएँगी, मेंस की कैटेगरी में दे दी जाएँगी। तो आइए जरा बात करते हैं कि कौन सा स्टेट है और क्या है ये reservation. हाँ जी, इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है जहां के गवर्नर ने अभी हाल ही में 30% women reservation bill को मंजूरी दे दी है? तो ये स्टेट बनेगा कौन सा? उत्तराखंड। करेक्ट, क्या हो जाएगा? उत्तराखंड, बिल्कुल सही। APJ Abdul Kalam ji missile man of India and female में करेक्ट है, बिल्कुल सही। चलिए ध्यान से सुनिएगा हुआ क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम reservation की बात कर रहे हैं तो you should know कि हुआ क्या है। देखो उत्तराखंड के अंदर आपको याद होगा कि अभी हाल में इलेक्शंस हुए थे और यहाँ पे जो सीएम बने, यानी कि ट्वेल्थ नंबर के जो सीएम एक बार फिर से बने, वो कौन है? अपना नेता कैसा हो? पुष्कर सिंह धामी जैसा हो। कौन बने? पुष्कर सिंह धामी जी। और यहाँ पे जो गवर्नर हैं, यहाँ पे जो गवर्नर हैं वो कौन है? वो हैं गुरमीत सिंह जी। ओके, ये हो गए यहाँ के गवर्नर। तो अब यहाँ पे एक बिल आया, यहाँ पे एक बिल प्रस्तुत किया गया, उत्तराखंड पब्लिक सर्विसेज बिल। क्या है? उत्तराखंड पब्लिक सर्विसेज बिल। ये जो बिल है इस बिल को प्रेजेंट किया गया और गवर्नर की जो सहमति है वो इसके ऊपर दे दी गई। अब अगर कोई भी बिल ऐसा है जो कि पार्लियामेंट के अंदर आता है तो वहां पे सहमति किसकी चाहिए होती है? राष्ट्रपति की चाहिए होती है। लेकिन अगर कोई भी बिल स्टेट के अंदर आता है तो वहां पे सहमति किसकी चाहिए? गवर्नर की चाहिए। तो गवर्नर ने इस बिल को पास कर दिया है। अब इस बिल में लिखा क्या है? इस बिल में लिखा है कि उत्तराखंड के अंदर जितनी भी महिलाएं रहती हैं जिनके पास में उत्तराखंड का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, यानी कि जो महिलाएं वहीं की रहने वाली हैं, उनको 30% reservation दिया जा रहा है। ये 30% reservation किसमें दिया जाएगा? ये 30% reservation इनको पब्लिक जॉब में प्रोवाइड किया जाएगा और साथ में पब्लिक पोस्ट जो है वहां पे इनको ये reservation दिया जाएगा। मान लीजिए कि ये जो 30% सीट्स हैं ये विमेन से नहीं भर पाती, यानी कि विमेन्स की जो संख्या है वो कम है, तो उस कंडीशन में जो रिमेनिंग सीट्स होंगी, उस कंडीशन में जो रिमेनिंग सीट्स होंगी वो रिमेनिंग सीट्स किसको दे दी जाएंगी? मेंस की कैटेगरी में दे दी जाएंगी। समझ गए? तो यहाँ पे ये ध्यान दीजिएगा कि पहले तो विमेन्स के ही लिए रखी गई हैं, लेकिन अगर यहाँ पे पॉपुलेशन कम है तो किसको दे दी जाएंगी? मेंस की कैटेगरी में चली जाएंगी।
ये जो reservation है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ध्यान से सुनिएगा। ये हॉरिजॉन्टल reservation है। अब भाई साहब चार दिन बाद पेपर आएगा, पेपर में लिखकर आएगा what do you understand by horizontal reservation, वहां लगाएंगे अपनी गणित, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। ये वो वाला हॉरिजॉन्टल नहीं है। हॉरिजॉन्टल reservation क्या होता है, ये दिया गया है हॉरिजॉन्टल reservation. हॉरिजॉन्टल reservation से मतलब यहाँ पर ये है कि विमेन्स को भी reservation दिया गया है, जो ट्रांसजेंडर्स हैं इनको भी reservation दिया गया है, और जो डिसेबल्ड विमेन्स हैं, जो डिसेबल्ड विमेन्स हैं इनको भी reservation दिया गया है। क्यों दिया गया है? ताकि सोशल इक्वालिटी हो सके, सोशल इक्वालिटी हो सके, यानी कि समाज में बराबरी का दर्जा दिया जा सके और उनकी जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसे भी बेहतर किया जा सके। तो ये चीज यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये हॉरिजॉन्टल है, इसका कोई भी लेना देना आपके गणित के साथ में नहीं है। अब वो बेचारा परेशान है कि लड़कों का क्या होगा, बड़ा दुख है तुम्हारे लिए मुझे <laughs> बड़ा दुख है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये यहाँ पर अभी आया है और ये जो बिल है ये आप देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल reservation bill है और ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को प्रेजेंट किया गया था। कब? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को। अगर आपको याद हो तो इंडिया के अंदर ट्रांसजेंडर्स के लिए वन परसेंट reservation जॉब्स के अंदर दिया गया है कर्नाटका की सरकार के द्वारा। ट्रांसजेंडर्स के लिए जो यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है वो कहाँ? यूपी के अंदर, कुशीनगर के अंदर बनाई जा रही है। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में आया था। ओके, चलो बताओ, कास्ट बेस्ड सेंसस अभी हाल ही में कौन से राज्य के अंदर किया गया? तो कास्ट बेस्ड सेंसस कहाँ पे स्टार्ट हो गया है? बिहार के अंदर स्टार्ट हो गया है। ये कब तक खत्म हो जाएगा? यहाँ तक खत्म हो जाएगा। आपने सुना होगा कि ये शरद जी का नाम आपने सुना होगा, काफी फेमस पॉलिटिशियन, उनकी कल शाम को डेथ भी हो गई है, पढ़ेंगे उनके बारे में भी कल। चलिए, सबसे पहला सेंसस आफ्टर इंडिपेंडेंस, ये क्वेश्चन कल पेपर में आया था 1951। क्या है? 1951। और अगर हम सबसे पहले की बात करेंगे मायो, ओके। चलिए अगला है जोशी मठ, अगला है जोशी मठ, इसे डिजास्टर प्रोन डिक्लेयर किया गया। कहां पर है? चमोली डिस्ट्रिक्ट। कहां पर है? चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको ये मिलता है। अगला है reservation अगर सोशल और एजुकेशनल के बेसिस पे दिया जाता है तो वो reservation कौन से अनुच्छेद में आएगा, ये बताओ। हम्म, बताइए।
आप जोशी मठ के बारे में, एक सेकेंड, आप जोशी मठ के बारे में बताए थे, अब वहां समस्याएं शुरू हो गई, तो वो समस्याएं तो बेटा पहले ही शुरू हो गई थी। अरे लखपति दीदी तो मैंने बताया ही नहीं, सॉरी सॉरी। लखपति दीदी योजना जो थी वो योजना भी कहा उत्तराखंड के अंदर आई। कह रहा है क्या मैंने, sorry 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 72। चलिए ये बताओ ये कहाँ रह गया आर्टिकल 16? नो गलत, 16 नहीं है बेटा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, सोशल एंड एजुकेशनल लिखा हुआ है, ये आर्टिकल नंबर 15 का क्लॉज नंबर 4 है, यहाँ पे जॉब्स नहीं लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, गड़बड़ हो जाएगा आपका सवाल। अगला reservation इन पब्लिक जॉब्स, यहाँ आएगा 16, यहाँ आएगा 16। अगला इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए reservation के लिए अभी हाल ही में अमेंडमेंट्स किया गया थे, कितने सारे अमेंडमेंट्स हो चुके हैं और अब जनरल कैटेगरी को क्या मिलेगा, 10% reservation दिया जाएगा। ये कौन सा वाला संविधान संशोधन है, 103 नंबर का, कौन सा, 103। अगला क्या है, लिखा हुआ है forest healing centre, forest healing centre ये कहाँ मिलेगा, ये आपको मिलेगा रानीखेत के अंदर, that is in Uttarakhand. कहाँ, उत्तराखंड। अगला है ट्वेल्थ नंबर के सीएम कौन बने हैं, पुष्कर सिंह धामी। कौन है, पुष्कर सिंह धामी जी को अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया। अब ये मत बताना कि मैम एम्बेसडर कौन बना है, अब तक याद हो गया होगा तुमको, मुझे पता है। और उसके अलावा जो बैच कल से स्टार्ट होना था वो बैच अब आज से स्टार्ट होने जा रहा है। ओनली जीएस का बैच बहुत जल्दी एक बार फिर से लॉन्च होगा, लेकिन अभी आपका इंडिविजुअल नहीं, सेपरेट बैच नहीं, बल्कि साथ वाला जो बैच है वो लॉन्च हुआ है, आज से शुरू होगा। इसके अंदर आपको, अ, जीएस, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। कोड will be KRATI10। ये है टेलीग्राम जहाँ पे पीडीएफ और बैच का लिंक आपको मिल जाएगा। अगर आप ओनली जीएस बैच यूज करना चाहते हो या इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो इसका लिंक भी है आपके लिए। अगर आप कंबाइंड बैच यानी कि जीएस, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका शायद अमाउंट इतना है। इसकी वैलिडिटी 1 साल, 2 साल, जो आपकी इच्छा है, और इसकी वैलिडिटी 6 मंथ की है। ऑलराइट, दोनों के लिंक आपको यहाँ पे मिलेंगे and the code will be KRATI10। आज के आपके दोनों Special Classes भी होंगे 4 बजे और 7 बजे, प्लस Subscription आप ज्वाइन कर सकते हो। आइकॉनिक Subscription भी है जहां पे आप ईएमआई में अपना अमाउंट पे कर सकते हैं and report and win is also available. ठीक है, चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से अब कितने बजे, फिर 4 बजे और 7 बजे। ऑलराइट, टिल then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कीप लर्निंग, कीप रिवाइजिंग। जितने बच्चों का पेपर है all the very best and do share the questions, सवाल जरूर से शेयर करिएगा। Till then bye bye and take.